So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स के। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे ITC लिमिटेड के साथ। ITC लिमिटेड की अगर हम बात करें तो ITC में मॉर्निंग से ही गिरावट आनी स्टार्ट हो गई थी। फिर उसके बाद अगर देखें थोड़ी बहुत ग्रोथ हमें देखने को मिली, आ, बिल्कुल यहाँ पर ये स्टॉक रिकवर भी किया, फिर उसके बाद अगेन गिरावट रही। तो 493.05 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखो स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी दो रुपये तीस पैसे की गिरावट के साथ, क्योंकि इसके रिजल्ट्स आज अनाउंस होने वाले थे और एग्जैक्टली रिजल्ट्स यहाँ पर अनाउंस हुए भी। पिछले पाँच दिनों में अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे, अच्छी ग्रोथ रही। छः एक महीने में अगर देखिए चौंसठ रुपये से ज़्यादा शेयर बढ़ा। हाल ही में अपने नए ऑल टाइम हाई को इसने टच किया जो है पाँच सौ दस रुपये पैंसठ पैसे का, और उम्मीद है कि आगे भी बड़े हाई अब यहाँ पर ब्रेक हो गए। रिजल्ट्स को डिस्कस करते हैं तो यहाँ पर रिजल्ट्स क्या है, आईओसी ऑन थर्सडे, बिल्कुल आज अगर देखें इन्होंने अपने रिजल्ट्स अनाउंस किए हैं। 0.3% ईयर ऑन ईयर यहाँ पर जो है जो इसका प्रॉफिट है वो बढ़ा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, सिर्फ 0.3%। बिल्कुल यहाँ पर जो नेट प्रॉफिट है वो है 4,917.45 करोड़ का। जून क्वार्टर की हम बात कर रहे हैं और लास्ट ईयर की बात करें तो तब था 4,902.72 करोड़, 74 करोड़। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें लास्ट ईयर के क्वार्टर से इस क्वार्टर में मार्जिनली टू 0.3% तक की ही बढ़त रही। रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू अगर देखें यहाँ पर 18,077.24 करोड़ के अराउंड रहा है और कहीं ना कहीं रेवेन्यू में ग्रो ग्रोथ यहाँ पर नज़र आई है और बिल्कुल आप देख सकते हो 7.32% से ये बढ़ा भी है और 16,842.93 करोड़ था प्रीवियस ईयर के क्वार्टर की अगर बात करें तो। इस चीज़ के ऊपर आप ध्यान रखो। ITC to report 2.6% year on year rise in profit, six percent, six to seven percent jump in sales, तो बिल्कुल इसकी सेल्स भी बढ़ी है, इसके ऊपर भी आप ध्यान दो। ग्रॉस रेवेन्यू की बात करें वो 7.3% अप गया है ईयर ऑन ईयर पे। Challenging operations environment driven by hotels, value added agri products, leaf tobacco, FMC, तो कई यहाँ पर जो इसके सेगमेंट है उसमें इन्होंने काफ़ी अच्छी चीज़ें अनाउंस की भी है। और कुछ रिपोर्ट्स जैसे एफएमसीजी बिजनेस मार्जिन एक्सपेंशंस की बात करें, ITC said its FMCG business delivered resilient performance amidst muted demand condition with segment revenue growing 6.3%। तो यहाँ पर जो इसका एफएमसीजी बिजनेस के जो मार्जिन एक्सपेंशंस है 6.3% बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं 5,491 करोड़।
हाई बेस के साथ। और जो एबिप्टा है, द सेगमेंट एबिप्टा मार्जिन जो है वो एक्सपांड हुआ है twenty five twenty five basis point पे, बीपीएस यहाँ पर बढ़ा है thirteen point thirty eleven point three percent के बेसिस पे, ईयर ऑन ईयर की मैं बात कर रहा हूँ। सिगरेट सेगमेंट की भी बात करें तो जो रेवेन्यू है वो अब गया है सेवन परसेंट का, बिल्कुल। जो सिगरेट सेगमेंट है उसमें रेवेन्यू काफ़ी हद तक बढ़ा है। और बात करें अगर होटल की, होटल बिजनेस की, तो hotel biz clock double digit growth demerger update. तो बिल्कुल यहाँ पर DEMERGER की जो अपडेट रही उसके बाद तो यहाँ पर अगर देखें इसमें ग्रोथ नज़र आई है। प्लस इसका होटल ITC होटल भी आने वाला है शेयर। अगर आपके पास ITC के दस शेयर है तो आपको होटल ITC होटल का एक शेयर मिलेगा, इसके ऊपर आप ध्यान रखो। In the case of hotel segment revenue jump at ten point nine percent year on year, the segment P B I T was eleven point five percent से बढ़ा है। स्ट्रॉन्ग ग्रोथ यहाँ पर नजर आई है बिल्कुल। ITC said it has receive share holders approval on six June patient section. तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए एनसीएलटी की ओर से भी अप्रूवल यहाँ पर बाईस तारीख के अराउंड एंड यहाँ पर अगर देखिए scheme was filed with NCLT on July, बिल्कुल एनसीएलटी के लिए अप्रूवल के लिए यहाँ पर इन्होंने पिटीशन साइन कर दिया। और वही अगर हम बात करें तो जो शेयर होल्डर्स हैं उनकी ओर से ऑलरेडी अप्रूव यहाँ पर कर दिया गया है। तो ये भी कुछ चीज़ें हमें देखने को मिलती है। पेपर बोर्ड सेगमेंट की अगर हम बात करें तो क्या चीज़ देखने को मिलती है, the agri business segment revenue where जो बड़ा है 22.2 परसेंट से बड़ा है एग्री बिजनेस सेगमेंट की बात करें तो, driven by value added agri product leaf tobacco and wheat, बिल्कुल इसका भी एक वैल्यू नज़र आई है। तो बिल्कुल यहाँ पर हर सेगमेंट पे इसने काफ़ी हद तक जंप बताया है और आगे हमें उम्मीद है कि जो ये रेवेन्यूज़ है, जो ग्रोथ है वो मल्टीपल बढ़ सकती है, जो नंबर्स है वो बढ़ सकता है और शेयर में बड़ी ग्रोथ हमें आने वाले टाइम पे देखने को मिलती है। और DEMERGER जैसे मैंने बताया कि टेन एच टू वन का DEMERGER मिलने वाला है, यानी अगर आपके पास ITC के दस शेयर है तो बिल्कुल आपको आने वाले टाइम में अगर देखें ITC के दस शेयर के ऊपर एक होटल ITC होटल का एक शेयर मिलेगा, इसके ऊपर हमने ध्यान देने के लिए कहा था। तो बिल्कुल वो चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। और सिक्स मंथ के राउंड राउंड अगर आप देखो ये अब यहाँ पर फाइनली ये न्यूज़ आ जाएगी, ITC होटल जो है लिस्ट होने वाला है। सीएमडी की ओर से भी संजीव पुरी जी की ओर से कहा गया था ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ के अनाउंसमेंट की उन्होंने बात की थी। तो ये बड़े बड़े अनाउंसमेंट जो है ITC में हम देखते आ रहे हैं, तो इसके ऊपर आपको ध्यान देना है और इसके लेवल्स आगे डिस्कस करेंगे हम। बट अब बात कर ले उससे पहले BHEL की, तो भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड अगर हम देखें तो वो गिरावट रही। मॉर्निंग में ग्रोथ अच्छी रही थी क्योंकि एक बड़ी रिपोर्ट आई और रिजल्ट्स इसके कल आ गए थे और उसके बाद अगर देखें बड़ी गिरावट रही, तीन सौ आठ रुपये साठ पैसे पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी। छः रुपये पैंसठ पैसे के अराउंड अगर देखें स्टॉक में गिरावट रही टू पॉइंट इलेवन परसेंट के बेसिस पे। और पाँच दिन की बात करें अपसाइड डाउन मोमेंटम शेयर में रहे हैं बट गिरावट ही नजर आती है और एक महीने में भी ऐसी ही कुछ चीज़ें देखने को मिल रही है। कंपनी की ओर से रिजल्ट्स अनाउंस हो गए थे। अगर बात करें तो नेट लॉस देखने को मिला, प्रॉफिट अगर देखें थोड़ा बहुत डाउन गया, तो देख लेते हैं एक बार रिवीजन कर लेते हैं। टू इलेवन करोड़ के अराउंड अगर आप देखोगे तो इसका प्रॉफिट हमें देखने को मिलता है और 205 करोड़। यहाँ पर अगर देखें twenty twenty four wide net to rupees two eleven crore loss crore from two hundred and five crore. तो बिल्कुल एक चीज़ हमें देखने को मिल रही है। The company losses wide net despite rise in top line and rise in demand of for power equipment. बिल्कुल इस चीज़ के ऊपर ध्यान रखो। The country electricity demand record high रही थी। अप्रैल और जून क्वार्टर की बात करें तो 250 मेगावाट यहाँ पर रिकॉर्ड रहा है तीस मई तक। तो ये बड़ी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है, जो पावर डिमांड बढ़ रही है और वो ईयर ऑन ईयर बढ़ पे बढ़ेगी, तो इस पर भी यहाँ पर अगर देखिए इसको बेनिफिट है। रेवेन्यू जो है 9.6% से बढ़ा है, five thousand eight hundred and forty five crore, और वही प्रीवियस क्वार्टर की बात करें 5003 करोड़ के अराउंड तक था। तो ये चीज़ें हमें देखने को मिलती है। एक्सपेंसेस की बात करें तो इंक्रीज़ हुए हैं बिल्कुल, which have hurt in earnings past four quarter increase nine percent. तो बिल्कुल इन चीज़ों के ऊपर भी ध्यान दो। और वही अगर देखें तो कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है जिनके ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। वी एच ई एल shares जो है सेवेंटी परसेंट क्रैश और thirty five percent jump post quarter one result. तो एनालिस्ट का क्या कहना है? Bharat Heavy Electricals Limited announce a mix set numbers, तो बिल्कुल नंबर मिक्स नजर आए हैं। Few analyst believe that the quarter one F Y twenty five numbers were better than expectation and strong order wins shall support the growth. तो यहाँ पर अगर देखिए जो एक्सपेक्टेशंस है, एक्सपेक्टेशंस से नंबर काफ़ी अच्छा है, ठीक है। और जो यहाँ पर ऑर्डर है, स्ट्रॉन्ग ऑर्डर इन्हें मिल रहे हैं, यहाँ पर शाल सपोर्ट बिल्कुल इसका जो है एक तगड़ा सपोर्ट आ सकता है। तो ये सब चीज़ें हमें देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर इन बड़े बड़े फर्म्स की ओर से कहा जा रहा है कि पॉजिटिव चीज़ें नज़र आ रही है और एक इसका एक अच्छा तगड़ा बेनिफिट भी हो सकता है, ऐसे कुछ पॉइंट जो है नज़र यहाँ पर आ रहे हैं, तो इसके ऊपर आपको ध्यान देना है। बी एच ई एल बिल्कुल DIVIDEND का अनाउंसमेंट कंपनी की ओर से किया गया था और 9 अगस्त इसके DIVIDEND की एक्स DIVIDEND डेट है। ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का DIVIDEND कंपनी की ओर से दिया गया, ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव रुपीज़ यानी 25 पैसे का DIVIDEND दिया गया था। और 9 अगस्त 2024 से पहले अगर आप बाय करते हो तो बिल्कुल आपको 25 पैसा जो है हर शेयर पे मिलेगा, इसके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। बात करते हैं इनके लेवल्स की, आईटीसी और बीएचईएल क्या लेवल्स है, किन पॉइंट्स के ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए। और लास्ट ट्रेडिंग सीजन हमने देखे ग्रुप में अपडेट भी किया था कुछ लेवल्स को। हमें उम्मीद थी कि बिल्कुल ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर जाएगा, बट ऐसा नहीं हुआ। स्टॉक में अगर देखिए डाउन ट्रेंड ही नज़र आता है। बिल्कुल हमने बताया था कि एक proper falling wedge type pattern जो है स्टॉक में बन रहा है। बिल्कुल इस फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न का एक ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर की ओर जा सकता है और वो चीज़ हमने यहाँ पर देखी। स्टॉक में falling wedge type pattern breakout के बाद स्टॉक ऊपर जाने की कोशिश की, इसने सस्टेन करने के बाद बड़ा अगेन एक गिरावट नजर आई। तो ऊपर से अगर देखिए एक रेजिस्टेंस से फेस कर रहा है इस पर्टिकुलर रेंज पे, तो ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल अगर बनाता है तो ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में अगर देखिए एक अच्छी ग्रोथ जो है अपसाइड की ओर की देखने को मिलेगी। प्लस वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी अगर हम लेवल्स की बात करें तो ऊपर से रेजिस्टेंस आना ही था।
यहाँ पर अगर आप देखो स्टॉक में ऊपर से एक रेजिस्टेंस मिला, यहाँ से गिरावट रही, यहाँ से गिरावट रही, डाउन साइड की ओर से एक सपोर्ट यहाँ से हमें नजर आए। तो इस प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम के बाद स्टॉक में एक अच्छे जंप यहाँ से आ सकता है और ब्रेकआउट अगर मिला तो स्टॉक में और बड़ी रैलीज जो है हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो इसके ऊपर, इन पॉइंट्स के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो बिल्कुल इन लेवल्स को आप नोट डाउन कर लो। और डाउन साइड की ओर से भी अगर आप देखोगे तो एक सपोर्ट भी नज़र आ सकता है। ये वाला सपोर्ट काफ़ी हद तक आईएमपी है। बिल्कुल एक इस पर्टिकुलर रेंज पे अगर आप देखोगे स्टॉक सपोर्ट ले रहा है और यहाँ से एक अच्छे जंप आने के पूरे पूरे चांसेस हमें आने वाले टाइम में भी नज़र आ सकते हैं। BHEL की बात करें फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर ही, तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में गिरावट आ रही है। लेवल्स हमने डिस्कस किए थे, उन लेवल्स को इसने ब्रेक किया, प्लस ये वाली जो ट्रेड लाइन थी इस ट्रेड लाइन को इसने ब्रेक किया, यहाँ से ऊपर से इस लेवल को ब्रेक करके सीधा डाउन आया, फिर साइडवेज रहा, फिर यहाँ से लेवल ब्रेक करके डाउन आया। तो ये जो पॉइंट है एट पॉइंट काफ़ी हद तक आईएमपी बन जाते हैं। काफ़ी हद तक अगर आप देखो ये लेवल्स आईएमपी है और साथ ही अगर आप देखो ये ट्रेड लाइन आईएमपी है। ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक डाउन साइड क्यों रहा, यहाँ पर सपोर्ट था, यहाँ पर सपोर्ट था, यहाँ पर सपोर्ट, यहाँ पर सपोर्ट, मल्टीपल टाइम सपोर्ट रहे। ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक नीचे आया, फिर इस लेवल को भी इसने ब्रेक किया। या तो ये सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा या फिर ब्रेकडाउन आ सकता है, डाउन साइड की ओर कंटिन्यू हो सकता है। तो ये पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस कर ली है, तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो इनका एनालिसिस करना, साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन।